हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए राज्य की टीचर वेकंसी के बारे में जो की पर्मानेंट रहेगी, रेगुलर बेस पर ये सिक्षक बढ़ती का विग्यापन जारी किया गया है इसमें जो है सैलरी 65,000 से भी अधिक मिलने वाली है, साथ में और भी जो एलवेंस हैं वो भी मिलेंगे जैसे की ट्रांसपोर्ट एलवेंस है, मेडिकल एलवेंस है, ठीक है, रेंट फ्री रेजिदेंशल एकॉमोडेशन रहेगा स्कूल केंपस में ही फ्री मिल यानि भोजन की सुविधा भी जो है आपको फ्री यहां पर प्रोवाइड होगी न्यू पैंशन स्कीम के तहट जो है पैंशन की सुविधा भी रहने वाली है 6-12 बच्चों को पढ़ाने के लिए जो है टीचर्स की वेकंसी जारी की गई है चलिए देख लेते हैं, ओफिशल वेबसाइट पर जाकर सबसे पहले नोटिफिकेशन देखेंगे एप्लिकेशन फॉर्म कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे आविधन करना है सारी चीजें देखने वाले हैं सबसे पहले जो है स्केल अफ पै आप देख लें कि जो भी थमनेल में लिखा गया है, वही आप लोगों को बताए गया है पीजी टी रेगूलर बेस पर वकेंसी है पे लेवल 8 ओफ 7 CPC पे मैट्रिक विध स्केल 47,600 बेसिक पे से स्टार्टिंग है 1,51,100 तक अगर हम बात करें तो इसमें डियर्नेस अलावेंस है पीजी टी रेगूलर टीचर के लिए ट्रांस्पोर अलवेंस, फिक्ट मेडिकल अलवेंस, न्यू पैंसन स्कीम फ्री मैसिंग, ठीक है रैंट फ्री रेजिदेंशल अकॉमडेशन इसकूल केंपस अली और सबसीडी जो है स्कूलिंग फॉर टू एल्डेस्ट चिल्रन फ्रॉम 6 तू 12 ग्लासिज तो इसमें दो बच्चों के लिए सबसीडी जो है फीस में, जो भी स्कूलिंग फीस रहेगी उसमें भी मिलेगी पीजीटी रैगूलर बेस पर जो वेकैंसी है, ये ग्रूप बी की वेकैंसी है एक और वेकैंसी है, जो की नर्सिंग असिस्टेंट की है और ये भी जो है, पर्मानेंट वेकैंसी है रैगूलर बेस पर, मेल कैंडिडेट के लिए इसमें भी सैलरी जो है काफी अच्छी है, आप देख सकते हैं 25,500 से लेकर 81,100, 7 CPC पे लेवल 4 के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी, वेकैंसी का नोटिफिकेशन कहां से जारी किया गया है तो वेकैंसी जारी की गई है सैनिक स्कूल इस्ट सियांग से इसमें जो है, सभी राज्यों के कैंडिडेट आविदन कर सकते हैं, सबसे ऊपर आप लोगों को बिल्कुल न्यू में दिख रहा है एडवर्टीजमेंट फॉर्डा रेगुलर पोस्ट पर्मानेंट पोस्ट इस पर आपको क्लिक करना है ये नोटिफिकेशन आ जाएगा आप सभी जानते हैं कि सैनिक स्कूल जो है स्टेट गौर्वर्मेंट के अंतरगत नहीं आता है नहीं सैन्ट्रल गौर्वर्मेंट के अंतरगत आता है लेकिन यहां से जो पर्मानेंट वेकेंसी आती है तो बिल्कुल पर्मानेंट ही रहते हैं टीचर्स सब्जेक्ट अब देखें post graduate teacher में mathematics की vacancy है physics की vacancy है और nursing assistant male candidate के लिए vacancy है pay scale आपको बता दिया है बाकी जो है सभी सुविधाएं क्या मिलेंगी वो भी बता दी age limit आप देखें यहाँ पर PZT के teachers के लिए जो age है वो 40 year है और nursing assistant के लिए age limit 50 year है qualification जो है PZT के लिए master degree आपकी subject में हो B.A.D. होना चाहिए दो साल का जो है आपके पास teaching experience होना चाहिए जो कि आपने B.A.D. करने के बाद लिया है seated या as-tet जो है वो desirable में है जरूरी नहीं है क्योंकि जैसे ही आप B.A.D. कर लेते हैं उसके बाद आपने दो साल जो है कहीं पर भी पढ़ाया है किसी भी स्कूल में तो वो experience इसमें मांग रहे हैं nursing assistant regular male तो इसके लिए nursing diploma या degree मांगी गई है 5 year का experience इसमें होना जरूरी है जो भी compulsory है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ दिहान से वीडियो देखा करें जब application form आप फिल करते हैं उससे पहले ये notification को पूरा पढ़ें अब देख लेते हैं कैसे apply करना है तो SCST category जो candidate है उनकी कोई भी fees नहीं है all other candidates have to pay compulsory SCST को छोड़ कर जो category है general category EWS, OBC इनके लिए fees है 500 रुपीज का 500 रुपीज का जो है demand draft आपको बनाना है और उस demand draft को application form के साथ में attest करेंगा last date जो है रहेगी 11 सितंबर 2024 केवल और केवल speed post आपको करना है address जो है क्या रहेगा तो address यहाँ पर लिखा हुआ है Sanic School, East Siang, Nigglock Village, Raksin, Post पासी गहाट Headquarter, East Siang District, Arunachal Pradesh 791102, Arunachal Pradesh में है यह Sanic School और जिस भी post के लिए आप apply कर रहे हैं जैसे PZT के लिए आप apply कर रहे हैं तो PZT mathematics ऐसा लिखेंगे envelope के उपर या PZT physics या nursing assistant mail regular इसके लिए ठीक है केवल और केवल speed post करना है आपको अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ application form आपको कहां मिलेगा इस notification में तो नहीं है जैसे ही official website पर आएंगे यहाँ पर उपर advertisement लिखा हुआ है या फिर latest news में staff recruitment इस पर आप click करेंगे यहाँ पर advertisement आपको देखने को मिलेगा नीचे जो है आप download कर सकते है application form click here for download यह application form है address आपको यहाँ पर भी जो है मिल जाएगा इसी address को आप लोग envelope के उपर और post का नाम subject के साथ में लिखेंगे 500 रुपीज का demand draft SCST category को छोड़ कर बनेगा उसकी जो receipt है वो आप लगा देंगे application form के साथ में अपने जो document है उनकी photocopy आपको टेस्ट करनी है यहाँ पर photo लगाना है यह पूरा जो है वो भरना है काफी बड़ा है यह application form इसको आप अच्छे से भर लेंगे कोई mistake नहीं करेंगे यह बिल्कुल permanent vacancy है regular waste पर vacancy है salary के साथ में आप लोगों को जो government जितनी भी जो है सोविधाएं देती है एक government employee को वो सारी सोविधाएं आपको यहाँ मिल रही है अब selection जो है कैसे होगा तो यह देख लेते है written exam रहेगा demo रहेगा और interview रहेगा चीक है तो इतनी अच्छी salary के साथ में जो है बहुत सारी सोविधाएं भी हैं तो ऐसे में exam, demo, interview यह सारी चीज़े आपको face करनी होगी official website का link आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे description box में मिलेगा नीचे तक scroll down करके देखा करें link वही पर रहता है और उस पर click करेंगे यह page आपके सामने होगा advertisement पूरा पढ़े उसके बाद जो है application form डाउनलोड करें मिलेंगे next video में thank you